नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल my पाठशाला में और Pathshala Railway Exams में। आप सभी सोच रहे होंगे कि आज मैं दिखाई नहीं दे रहा हूं, तो एक्चुअल में कानपुर में लॉकडाउन कर दिया गया है और मेरा एरिया और ऑफिस एरिया दोनों लॉकडाउन है, जिस वजह से आपको जो करंट अफेयर्स है और आपकी जो क्लासेस हैं वो इसी फॉर्मेट में आपको देखनी पड़ेंगी। लेकिन जो आपकी 11 बजे वाली क्लास है वो रेगुलर रहेगी, जो पेड कोर्स की क्लास है वो भी रेगुलर आज से शुरू हो जाएगी। तो एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि जोराम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन अभी हाल ही में कहां किया गया? तो जोराम मेगा जो फूड पार्क है इसका उद्घाटन कहां किया गया है, मेगा फूड पार्क क्या होते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हम लोग जरूर जुटाएंगे। लेकिन वीडियो पे आगे जाने से पहले प्लीज थोड़ा सा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा, जैसा कि मैं हर रोज कहता हूं। चलिए चलते हैं आज के करंट अफेयर्स की ओर, देखते हैं कि mega food park Zoram mega food park क्या है, इसका उद्घाटन कहां किया गया। वैसे आप जोराम से अंदाजा लगा चुके होंगे कि इसका उद्घाटन कहां किया गया। फिलहाल चलते हैं पहली जानकारी की तरफ, पहले करंट अफेयर्स की ओर। बहुत बढ़िया एक न्यूज आई है आप सभी के लिए, क्योंकि हम सभी किसी ना किसी मामले में किसी ना किसी कंपनी के उपभोक्ता होते हैं। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में बदलाव किया गया है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 आ गया है, यानी कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की बात यहां पर की जा रही है। और यह नियम आ गया है, इसने रिप्लेस किया है 1986 के अधिनियम को। 1986 के अधिनियम में बहुत सारी कमियां थी, उनके बारे में हम लोग जरूर बात करेंगे। तो हाल फिलहाल जागो ग्राहक जागो को लेकर चलते हैं। भारत में 20 जुलाई से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को लागू कर दिया गया है और इसने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 की जगह ली है। इसको राज्यसभा और लोकसभा में, जबकि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने भी इसको अगस्त 2019 में ही साइन कर दिया था, लेकिन अब जाके ये लागू हो पाया। इसमें नए नियम में क्या होगा इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। वैसे इस कानून के लागू होते ही ग्राहकों के हितों की रक्षा के लिए कई नए नियम लागू हो गए हैं। ये नियम पुराने कानून में नहीं थे। इस नए कानून के तहत बड़े नुकसान पर ग्राहक को 5 लाख रुपए का मुआवजा देना होगा और 7 साल की जेल भी हो सकती है। यदि उपभोक्ता की मौत हो जाए तो मुआवजा 10 लाख और 7 साल या आजीवन जेल भी संभव है। नए कानून के दायरे में ई कॉमर्स कंपनियों को भी पहली बार लाया गया है। ई कॉमर्स कंपनियां जैसे कि अमेजन, फ्लिपकार्ट वगैरह, इनको भी ले आए हैं, क्योंकि अभी तक कानूनन इनके ऊपर कोई भी लगाम नहीं की जा सकती थी। इसके अलावा जो सेलिब्रिटी आपके प्रचार करते हैं, सलमान खान, आपके शाहरुख खान, ये जो लोग भी प्रचार करते हैं उन पर भी 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है यदि वो किसी ऐसे भ्रामक प्रचार का हिस्सा बनते हैं जिसमें कंपनी झूठ बोल रही है। तो पहले अगर किसी सेलिब्रिटी को अगर कोई विज्ञापन करना है तो उन्हें उसके पूरी जानकारी की जांच पड़ताल करनी पड़ेगी और अगर मिलावटी सामान या खराब प्रोडक्ट पर कंपनी को जुर्माना और मुआवजा देना भी शामिल किया गया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप किसी कंपनी के खिलाफ झूठी शिकायत कर दें। अगर आपने झूठी शिकायत की तो आपके ऊपर भी पचास हजार रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। आइए थोड़ा सा एक कंपैरिजन स्टडी कर लेते हैं, दोनों बिल में क्या है। हिंदी वाले परेशान नहीं होंगे, मैं बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बता रहा हूं आपको।
यहां पर है आपका कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 और इधर आपको कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019, क्योंकि ये 2019 में ही इस पर साइन कर दिए गए थे इसलिए इस पर 2019 लिखा गया है, लेकिन ये अभी लागू 20 जुलाई से हुआ है। पहली बात तो क्या था कि इसका कोई भी नियामक नहीं है, नियामक नहीं है यानी कि कोई भी रेगुलेटर नहीं था। रेगुलेटर का मतलब ये होता है कि कोई कौन नियम बनाएगा, कौन उनकी जांच करेगा, कौन पड़ताल करेगा, तो इन सभी के लिए पुराने नियम में कोई प्रावधान नहीं था। लेकिन अब यहां पर सीसीपीए के गठन की बातचीत की गई है, यानी कि सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी को फॉर्म किया जाएगा। पहले क्या होता था कि कम, जो भी कंप्लेन फाइल की जाती थी वो कंज्यूमर कोर्ट में की जाती थी और वो उसी कंज्यूमर कोर्ट में की जा सकती थी जहां पर सेलर स्थापित होता था। जैसे मान लीजिए आपने नोएडा की किसी कंपनी से कोई सामान खरीदा, तो आपको जो पैसा देना, आपको जो कोर्ट करना है, जो केस करना है, वो आप नोएडा की ही किसी कंपनी में, नोएडा के ही उपभोक्ता फोरम में कर सकते थे, यहां के उपभोक्ता फोरम में नहीं कर सकते थे। ये बदलाव हुआ है। अब जहां पर दिक्कत हुई है, यानी कि जिसको भी परेशानी महसूस हुई है, कंप्लेंट उसी जगह पे कंप्लेनेंट यानी कि शिकायतकर्ता के एरिया में ये दर्ज होगा। इसके अलावा प्रोडक्ट लायबिलिटी की कोई प्रोविजन नहीं था, प्रोडक्ट अच्छा है बुरा है इसके बारे में कोई प्रोविजन नहीं था। और कंज्यूमर को जो था वो सिविल कोर्ट में जाना पड़ता था अगर प्रोडक्ट की वजह से मान लीजिए कोई दुर्घटना हो गई, मान लीजिए आप स्टेबलाइजर लेके आए और वो आपका खराब हो गया और उसकी वजह से स्पार्किंग वगैरह हो गई, आपको बहुत सारा सामान फूक गया, तो ऐसे में अगर आपको क्लेम लेना होता था तो ये उपभोक्ता फोरम के दायरे में नहीं आता था, इसके लिए आपको सिविल कोर्ट जाना पड़ता था। लेकिन अब क्या होगा, अब यहां पर कंपनसेशन होगा। अगर प्रोडक्ट और सर्विस की वजह से आपको कोई नुकसान होता है तो आप इसे कंपनसेट कर सकते हैं। एक बेहतरीन एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लीजिए मैंने नेट कनेक्शन ले रखा है, मेरी ऑनलाइन क्लासेस के लिए मुझे पे किया जाता है, आप लोगों ने पे कर रखा है, और मैं आपकी क्लासेस नहीं ले पा रहा हूं नेट कनेक्शन की वजह से, तो मुझे मॉनेटरी लॉस हो रहा है ना, मुझे मॉनेटरी लॉस हो रहा है, तो इसके लिए मैं नेट कनेक्शन वाले के ऊपर कुछ भी नहीं कर सकता था पुराने अधिनियम में, लेकिन अब मैं कर सकता हूं। इसके अलावा यहां पर जो था कि कौन सा जुडिशरी देखेगा, कौन सा न्यायालय देखेगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे देखते थे 20 लाख वाले, अब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर देखेंगे 1 करोड़ तक के मामले। स्टेट लेवल यानी राज्य स्तर पर 20 लाख से 1 करोड़ वाले मामले देखे जाते थे, अब देखे जाएंगे 1 करोड़ से 10 करोड़ वाले मामले। नेशनल लेवल पे 1 करोड़ वाले देखे जाते थे, अब देखे जाएंगे 10 करोड़ से ऊपर वाले। तो इस तरीके से एक बड़ा जो है वो बेनिफिट हो जाएगा कि अगर आपने कोई बड़ा सामान खरीदा हुआ है तो आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी उसकी कंप्लेन कर सकते हो। ई कॉमर्स कंपनी यानी अमेजन, फ्लिपकार्ट वगैरह अगर आपके साथ कुछ धोखा करते हैं तो उनके लिए कोई प्रावधान नहीं था, और अब यहां पर प्रावधान लगा दिया गया है, उनके ऊपर कोई लीगल प्रोविजन नहीं किया जा सकता था। लेकिन अब सारे रूल्स जो थे, जो भी सेलिंग कंपनियां हैं उनके ऊपर ये लागू होंगे।
इसके अलावा मेडिएशन अलाउ, यानी कि कोई मध्यस्थता नहीं कर सकता था, कोई भी आदमी आपको और कंपनी के मामलों को सुलझा नहीं सकता था, उसके बीच में मध्यस्थता का यानी कि मीडिएशन का कोई भी अलाउंस नहीं था। लेकिन अब क्या करेगा कि कोर्ट रेफर करेगा सेटलमेंट के लिए कि आपस में कुछ ले दे के मामला सुलझा लो, एक दूसरे को नुकसान हुआ है तो एक दूसरे के मामले को समझ लो। तो हाल फिलहाल ये कंपैरेटिवली स्टडी था। थोड़ा सा इसके ऊपर एक लुक और ले लीजिए क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट है, खासकर मेरे जो दोस्त यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की मुख्य विशेषताएं। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को इसके अंदर लाया गया है और प्रत्येक ई कॉमर्स को धन वापसी, वापसी, वारंटी, गारंटी, विनिमय, वितरण, शिपमेंट, शिकायत निवारण तंत्र, भुगतान के तरीके का भुगतान, साधन भुगतान के तरीकों की सुरक्षा, शुल्क वापसी के विकल्प सहित संबद्ध वस्तु किस देश की है इसके बारे में जानकारी दी होगी, देनी होगी। ये एक बड़ा पॉइंट है। अभी आपको ये नहीं पता चल पाता था कि आपने जो राउटर खरीदा है या जो कुछ भी आपने खरीदा है वो किस देश का है, लेकिन अब आपको ये पता करना पड़ेगा। मध्यस्थता प्रक्रिया को लेके आए हैं को सरल बनाने के लिए इस नए अधिनियम के तहत मध्यस्थता का एक वैकल्पिक विवाद तंत्र भी प्रदान किया गया है। मध्यस्थता के लिए एक उपभोक्ता आयोग की शिकायत सौंपी जाएगी जहां शुरुआती निपटान की गुंजाइश मौजूद होगी और दोनों पार्टियां इसके लिए सहमत हो जाएंगी, तो उसके बाद कार्यक्रम आगे बढ़ेगा। उपभोक्ता आयोग, वही सीसीपीए की बात की जा रही है। सीसीपीए का मुख्य उद्देश्य क्या है कि केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण को उपभोक्ता अधिकारों के उल्लंघन के साथ साथ संस्थान के मुकदमों या शिकायतों के जांच करने का भी अधिकार होगा। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि अब कंपनियों के ऊपर एक रेगुलेटर आ गया, आपको कोर्ट जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कंपनी आपके साथ धोखाधड़ी करती है तो आप यहां पर सीसीपीए में अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं और इसके द्वारा बनाए गए नियमों के मुताबिक कंपनी को बार-बार काम करना पड़ेगा। जैसे दूरसंचार कंपनियों के लिए नियामक है, दूरसंचार नियामक प्राधिकरण जो है वो दूरसंचार कंपनियों के लिए है कि अगर वो ज्यादा टैक्सेस लेते हैं, ये ज्यादा आपसे रूल आउट करते हैं तो वहां पर उसके लिए प्राधिकरण है, लेकिन बाकी कंपनियों जो सेल आउट करती थी उनके लिए कोई प्राधिकरण नहीं था। अब ये प्राधिकरण आ जाएगा। इसके बाद वो आदे, इस कैसे आदेश दे सकता है, अनुचित व्यापार की प्रथाओं को रोकने के आदेश दे सकता है कि भाई ऐसा ना करिए कि आप मोनोपोली मत करिए। असुरक्षित वस्तुओं सेवाओं की वापसी का आदेश दे सकता है, निर्माताओं या प्रकाशकों को भ्रामक विज्ञापनों को समर्थन करने पर जुर्माना भी लगा सकता है। मतलब अब आप ऐसे विज्ञापनों से सावधान रहिए, सावधान भी हो सकते हैं और आप इनके लिए जुर्माना भी लगवा सकते हैं। फेयर एंड लवली लगाइए, गोरे हो जाइए। अगर आप गोरे नहीं होते हैं तो आप जाकर वहां पर फेयर एंड लवली के ऊपर केस कर सकोगे। तो हाल फिलहाल ये बहुत बढ़िया हुआ है, एक अच्छी न्यूज सुबह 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 सुनने को मिली है। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। अगली जानकारी है प्लाज्मा दान अभियान। हम सभी जानते हैं कि मानव के शरीर में रुधिर है, रुधिर का सबसे बड़ा पार्ट प्लाज्मा होता है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने दिल्ली स्थित एम्स अस्पताल में प्लाज्मा दान अभियान की शुरुआत की है। एक लाइन इंपॉर्टेंट होगी कि ये कहां पे शुरू हुआ है, तो आपको याद रखना है कि ये आपका दिल्ली में शुरू हुआ है। इसी तरीके का एक अभियान आपको याद आ रहा होगा, वो मैं जरूर बताऊंगा कि कहां हुआ है, लेकिन इस अभियान के सह संयोजक जो हैं वो दिल्ली पुलिस है।
इस दौरान दिल्ली पुलिस कोविड 19 से स्वस्थ हुए 26 पुलिसकर्मियों ने अब स्वेच्छा से अपने प्लाज्मा को दान भी किया। प्लाज्मा थेरेपी अगर को जब तक कोई वैक्सीन नहीं आ रही है तब तक प्लाज्मा थेरेपी जो है वो एक बेहद इंपॉर्टेंट विकल्प है कोविड 19 यानी नोवल कोरोना वायरस से बचने के लिए। तो कोई भी व्यक्ति कोविड 19 से जो ठीक हो चुका है और उपचार या होम आइसोलेशन के बाद 28 दिन भी पूरे कर चुका है तो वो अपना रक्त प्लाज्मा दान कर सकता है। ध्यान देने योग्य बात यह है कि प्लाज्मा दान की प्रक्रिया एक से तीन घंटे में पूरी हो जाती है और उसी दिन प्लाज्मा को एकत्रित किया जा सकता है। तो इस तरीके से प्लाज्मा थेरेपी के जरिए क्या किया जा सकता है, इलाज ढूंढा जा रहा है। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो व्यक्ति कोविड 19 से ठीक होता है या आप किसी भी बीमारी से ठीक हो गए तो इसका मतलब यह है कि उस बीमारी से लड़ने की क्षमता आपके अंदर विकसित हो चुकी है। और अगर उस बीमारी से लड़ने की क्षमता आपके अंदर विकसित हो चुकी है, यानी आपके अंदर एंटीबॉडीज डेवलप हो चुके हैं, तो इन एंटीबॉडी जो प्लाज्मा से लड़ने के लिए हमारे काम में आते हैं, अगर हम किसी दूसरे मनुष्य के शरीर में प्रवेश करा दें तो उसके शरीर में भी प्लाज्मा से लड़ने की क्षमता या कोविड 19 से लड़ने की क्षमता डेवलप हो सकती है, उस रोग से लड़ने की क्षमता डेवलप हो सकती है। तो इसको लेकर कई अभियान चलाए गए, जैसे कि अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि महाराष्ट्र सरकार ने लॉन्च किया था प्रोजेक्ट प्लेटिना। प्लेटिना जो है ये world's largest plasma therapy trial था कोविड 19 के लिए। शुरुआत में केवल 500 लोगों के लिए इसको ट्राई किया गया था जो सीरियस कोविड 19 पेशेंट थे। बाद में इसको इंक्रीज किया गया 5000 लोगों तक इस सीरियसली पेशेंट जो होंगे उनको अगस्त तक ट्रीटमेंट करने का प्लान है। तो याद रखिएगा प्लाज्मा दान जो है, प्लाज्मा दान ये दिल्ली का है, जबकि महाराष्ट्र का है प्रोजेक्ट प्लेटिना। तो प्रोजेक्ट प्लेटिना जरूर याद रखिएगा। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। अगली जानकारी, एमपी के गवर्नर काफी समय से अवकाश पर चल रहे थे, लेकिन अभी हाल ही में इनका निधन हो गया। तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन का 21 जुलाई 2020 को सुबह निधन हो गया। वो पिचासी साल के थे। लालजी टंडन बीते कई दिनों से बीमार चल रहे थे, उनका इलाज लखनऊ में चल रहा था। लालजी टंडन को 11 जून को स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के बाद लखनऊ के एक अस्पताल में भर्ती किया गया था। उनकी अनुपस्थिति में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त दायित्व सौंपा गया था। उनके निधन पर यूपी में तीन दिन का राजकीय शोक बनाए घोषित किया गया है, क्योंकि वो यूपी के काफी बहुमूल्य नेता रहे हैं। बात एमपी की है क्योंकि वो मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे, तो चलिए फटाक से एमपी के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश के बारे में जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में एक रोको टोको अभियान शुरू किया था। जो लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं उनको रोका जाएगा, उनसे बीस रुपए लिए जाएंगे और उनको एक मास्क प्रदान किया जाएगा बीस रुपए देने के बाद। अभी हाल ही में इंतजार आपका, मध्य प्रदेश में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इंतजार आपका नाम का एक अभियान शुरू किया गया था। इसका संबंध भी मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश सरकार ने ही किल कोरोना ऐप लॉन्च किया था, जिसमें घर घर जाकर टीमें जो भी मरीज हैं जो घर पे आइसोलेट हुए हैं उनका इलाज करेंगी, ताकि जब अस्पताल में बेड की कमी पड़ रही है या बहुत सारी चीजें नहीं हो पा रही तो इसमें सिर्फ कोविड नाइनटीन को ही नहीं इंक्लूड किया गया था, इसमें ऐसी कोई भी बीमारी जैसे मलेरिया, डेंगू, इन सभी को इंक्लूड कर लिया गया था।
मध्य प्रदेश जो है इसने अभी हाल ही में गेहूं को समर्थन मूल्य पर खरीदने के मामले में नंबर एक पर रहा है, टॉप रहा है। भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक भोपाल में खुला था। ई वेस्ट आप सभी समझते हैं, मोबाइल का कचरा वगैरह, मोबाइल हो गया, आपका लैपटॉप हो गया, जो पुराने हो गए, बेकार हो गए, तो ये ई वेस्ट क्लिनिक के अंतर्गत रिसाइकिल किए जाएंगे। प्रियम्बल पढ़ना यानी प्रियम्बल संविधान की प्रस्तावना पढ़ना जो है ये मध्य प्रदेश सरकार ने मैंडेटरी कर दिया था स्कूल के अंतर्गत कि सभी स्कूल में प्रियम्बल पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी होगा, सभी को पढ़ना ही पड़ेगा। स्वच्छ सर्वेक्षण लीग में इंदौर ने टॉप किया था, आप सभी को पता है, ये 10 लाख प्लस पॉपुलेशन वाली सिटी में था। सिंगर सुमन कल्याणपुर और म्यूजिक डायरेक्टर कुलदीप सिंह को अभी हाल ही में एमपी लता मंगेशकर अवार्ड 2017 और 2018 के लिए क्रमशः दिया गया था। क्रमशः मतलब 2017 का सुमन कल्याणपुर को और 2018 वाला कुलदीप सिंह को। पहला एडिशन निमाड़ चिली फेस्टिवल 2020 जो है ये आपका कासरावाड़ खरगोन डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में देखने को मिला, जिसमें मस्कट यानी शुभंकर बनाए गए थे चिली चाचा। और एमपी सीएम ने अभी हाल ही में नेशनल राष्ट्रीय जल सम्मेलन जो है उसका उद्घाटन किया था भोपाल में। या आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि राष्ट्रीय जल सम्मेलन कहां हुआ, तो ये भोपाल में हुआ। और पीएम जय यानी कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जन औषधि योजना के अंतर्गत जिन भी पेशेंट ने सबसे ज्यादा इलाज कराया है उन सभी मामलों में देखा जाए तो एमपी ने टॉप किया है, मध्य प्रदेश ने टॉप किया है। नमस्ते ओरछा फेस्टिवल तीन दिन का चलने वाला फेस्टिवल है, ये भी आपका मध्य प्रदेश से संबंधित है। और इंदौर जो है ये पहला सिटी रहा जिसने लॉकडाउन के दौरान पूरे सिटी को सैनिटाइज करा था ड्रोन के जरिए, ड्रोन के जरिए सैनिटाइज किया था। कैपिटल भोपाल है, स्टेट एनिमल यानी कि राजकीय पशु बारासिंगा, बनियान ट्री यानी कि बरगद का पेड़ यहाँ का राजकीय वृक्ष है। स्टेट फ्रूट की बात करें तो आम का पेड़, आम जो है यहाँ का राजकीय फल है। चीफ मिनिस्टर वर्तमान समय में शिवराज सिंह चौहान है, बीजेपी से आते हैं, कमलनाथ का पटाक्षेप करने के बाद इनको सत्ता मिली थी। गवर्नर वर्तमान समय में लालजी टंडन थे, लेकिन अभी तक जो कार्यभार संभाल रही हैं वो आनंदीबेन पटेल संभाल रही हैं। लोकसभा में 29 सीटें हैं मध्य प्रदेश में, जबकि राज्यसभा में 11 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। क्षेत्रफल की दृष्टि से बात किया जाए तो मध्य प्रदेश दूसरा सबसे बड़ा राज्य है, पहले नंबर पर राजस्थान है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो ये देश का पांचवां सबसे बड़ा राज्य है, नंबर एक पर उत्तर प्रदेश है जनसंख्या के मामले में। तो ये कुछ जानकारी रही मध्य प्रदेश के बारे में, और ये आपको हिंदी में भी यहां पर मिल जाएगी, लेकिन अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। पहला इलेक्ट्रिक चार्जिंग पॉइंट प्लाजे का एक उद्घाटन हुआ है, तो केंद्रीय विद्युत नवीन नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह द्वारा नई दिल्ली में के चेम्सफोर्ड क्लब में भारत के पहले सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन किया गया है। सार्वजनिक ईवी चार्जिंग प्लाजा को भारत में ई मोबिलिटी को सर्वव्यापी और सुविधाजनक बनाने के लिए नई दिल्ली नगर पालिका परिषद के सहयोग से एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड द्वारा स्थापित किया गया। ये सब याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक लाइन पता होनी चाहिए कि देश का पहला public electric vehicle charging plaza जो है ये कहां शुरू हो रहा है। आपको पता है कि देश की पहली या भारत में बनने वाली पहली Electric flying car, PAL EV Liberty, PAL EV Liberty ये कहां बनाई जा रही है? ये गुजरात में बनाई जा रही है, देश की पहली फ्लाइंग इलेक्ट्रिक कार, उड़ने वाली कार। उद्घाटन समारोह के दौरान केंद्रीय ऊर्जा मंत्री रेज, रेज एक प्रोग्राम है, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, indoor air quality for safety and efficiency में सुधार के लिए एयर कंडीशन की व्यवस्था को भी लॉन्च किया गया है। रेज में पूरे देश में कार्य क्षेत्रों में खराब वायु गुणवत्ता को सुधार करके उसे स्वास्थ्य के लिहाज से हरित और बेहतर बनाने के लिए लॉन्च किया गया है। तो हाल फिलहाल ये रहा आपका जो इलेक्ट्रिक प्लाजा है। आने वाले समय में आप देखेंगे कि डीजल का जो है वो मैन्युफैक्चरिंग पूरी तरह से बंद कर दी गई है, कि डीजल कारों को बनाना बिल्कुल पूरी तरह से बंद कर दिया गया है और अब हमारे देश में इलेक्ट्रिक वाहन जो है वो लॉन्च किए जा रहे हैं एक, एक के बाद एक। तो उनके चार्जिंग पॉइंट भी जरूरी है, क्योंकि अगर आप इलेक्ट्रिक वाहन लॉन्च कर देंगे लेकिन उनके चार्जिंग पॉइंट्स नहीं देंगे तो कहीं ना कहीं कस्टमर उनको ज्यादा दूर तक लेके नहीं जाएगा और ऐसे में वो फिर से वो पेट्रोल और डीजल की तरफ चलने लगेंगे। तो हमें क्या करना है, हमें इसको पूरी तरीके से एक पूरा सिस्टम प्रदान करना है और इस, उसी में ये एक पहल है कि एक चार्जिंग पॉइंट डेवलप किया गया, इलेक्ट्रिकल प्लाजा, एक इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग प्लाजा बनाया गया दिल्ली के अंदर, देश का पहला। अगली जानकारी है, अभी हाल ही में चाइना को थोड़ा सा खतरे का आभास कराने के लिए या चाइना को यह बताने के लिए कि भारत और अमेरिका एक साथ है, भारत और अमेरिका ने मिलकर एक पासिंग एक्सरसाइज किया जिसे पासेक्स नाम दिया गया और ये पूर्वी लद्दाख में चल रहे सैन्य गतिरोध के बीच चीन को एक कड़ा सबक देने के लिए भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना के साथ एक संयुक्त अभ्यास था। इसकी बात करें तो ये मलक्का स्ट्रेट में आयोजित किया गया था। इसमें भारत ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जगुआर लड़ाकू विमानों को तैनात किया और जो मलक्का जल डमरू मध्य से होते हुए चीन के महत्वपूर्ण समुद्री मार्गों पर जा रहे थे। और एक तरीके से मलक्का स्ट्रेट जो है वो दक्षिणी चीन सागर और आपका हिंद महासागर को जोड़ती है, तो एक बड़ा ही उसका महत्व है व्यापारिक मार्गों के रूप में। यूएस की तरफ से USS Nimitz guided missile cruiser, USS Princeton missile destroyer, USS Sterett, USS Ralph Johnson के साथ अमेरिका ने भारतीय युद्धपोत INS Rana, INS Sahyadri, INS Shivalik और मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस कॉर्माटा को भी साथ साथ अभ्यास किया है। तो भारत और यूएस के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास किया गया नौसेनाओं के बीच में, उसका नाम रहा पासेक्स। नाम जरूर याद रखिएगा, पासेक्स का मतलब है पासिंग एक्सरसाइज, ये यहां पर इसका फुल फॉर्म लिखा हुआ है, पासिंग एक्सरसाइज। अब मलक्का स्ट्रेट के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं। ये देख रहे हैं आप, ये इंडिया है। इंडिया से आप इधर आओगे बे ऑफ बंगाल होते हुए, ये अंडमान, आ, पूरा अंडमान निकोबार है आपका। अंडमान निकोबार में ये आपका पूरा हिंद महासागर हो गया, इंडियन ओशन जिसे कहा जाता है। इंडियन ओशन से ये बीच में है, ये मलेशिया और सिंगापुर के बीच में है मलक्का स्ट्रेट, जिसके जरिए दक्षिणी चीन सागर के जरिए माल अपना यहाँ से वहां पहुंचाता है और अफ्रीका वगैरह तक पहुंचता है। लेकिन अगर इस स्ट्रेट पर व्यापार करना बंद करवा दिया जाए चाइना का, तो उसको बहुत ज्यादा नुकसान, बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है और इसीलिए ये जो स्ट्रेट है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये लिंक है इंडियन ओशियन और साउथ चाइना सी के बीच में। The Strait of Malacca is the shortest sea route between India and China, hence is one of the most heavily travelled shipping channels in the world. इसलिए यहां पर सबसे ज्यादा मात्रा में शिप गुजरते हैं। Singapore one of the world's most important port है, is situated at the strait southern end, और इसके दक्षिणी एंड पर स्थित है सिंगापुर, जो कि विश्व का सबसे व्यस्ततम पोर्ट में से एक माना जाता है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो कुछ अभी हमने सैन्य अभ्यास की बात की, तो 2020 में जो सैन्य अभ्यास हुए हैं उनके बारे में एक नजर कर लेते हैं। इंद्रधनुष पांचवा 2020, ये इंडियन एयरफोर्स और royal air force, royal air force का मतलब हो गया ब्रिटेन एयरफोर्स के बीच में होता है। ये हिंडन एयरबेस पे आयोजित किया गया उत्तर प्रदेश गाजियाबाद में। अजय वॉरियर जो होता है ये इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच में होने वाला मिलिट्री एक्सरसाइज है और ये यूनाइटेड किंगडम में आयोजित किया गया था। डेफ एक्सपो ये इलेवेंथ एडिशन आपको देखने को मिला लखनऊ में। सहयोग कैजिन जो है ये इंडिया और जापान के बीच में आयोजित किया गया चेन्नई में। मिलन होना था विशाखापट्टनम में, बट कोविड नाइनटीन की वजह से इसको निरस्त कर दिया गया, इस बार ये नहीं हो पाया। वैसे ये अंडमान निकोबार में होता है, लेकिन इस बार ये विशाखापट्टनम में होना था, आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में। इसके अलावा बिम्स्टेक देशों के बीच में एक आपदा प्रबंधन एक्सरसाइज हुई जिसमें इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका और म्यांमार ने भाग लिया। ये पूरी उड़ीसा में देखने को मिली थी, भुवनेश्वर में। संप्रीति 9 इंडिया और बांग्लादेश के बीच में हुआ, उमरोई मेघालय इंडिया में। तो ये आपके कुछ 2020 के इंपॉर्टेंट जो आपके मिलिट्री एक्सरसाइजेस थे उनके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा कर चुके हैं। और ये आपको जरूर पता होना चाहिए कि नाम से जरूर पता होना चाहिए कि कौन सा किसके देश में होता, किसके बीच में होता है। अगली जानकारी है मेगा फूड पार्क। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर था उसका हम आंसर यहां पर कर पाएंगे। तो ये जो जोराम मेगा फूड पार्क है ये मिजोरम में खोला गया है। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री, नाम जरूर याद रखिएगा, हरसिमरत कौर बादल द्वारा मिजोरम में जोराम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के विकास के निरंतर प्रयास कर रहा है और इस मेगा फूड पार्क में किसानों, उत्पादकों, प्रोसेसर, उपभोक्ताओं को लाभ मिलेगा और पूर्वोत्तर में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र में विकास को बढ़ावा मिला है। जोराम मेगा फूड पार्क 5000 लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार देगा, जबकि लगभग 25,000 किसानों को लाभ देगा। यह मेगा फूड पार्क अपने यहाँ अवस्थित 30 खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों में तकरीबन 250 करोड़ रुपए के अतिरिक्त निवेश का लाभ उठाएगा, जिसका सालाना लगभग 500 करोड़ रुपए तक टर्नओवर हो सकता है। अब बात करते हैं मेगा फूड पार्क क्या होता है। मेगा फूड पार्क एक स्कीम है जिसमें क्या किया जाता है कि किसानों को सही मूल्य मिल सके, उन्हें घर के पास ही बाजार उपलब्ध हो सके, जहाँ पे वो अपनी फ़सल बेच सकें, घर के पास बाज़ार होना चाहिए, बाज़ार हो सके। साथ साथ जो वेस्टेज है उसको मिनिमाइज करना, वेस्टेज को मिनिमाइज किया जा सके, यानी कि जो फ़सल बर्बाद हो जाती है, जो चीज़ें खराब हो जाती है, उनको मिनिमाइज किया जा सके। और सबसे बड़ा इसका जो मेन मोटिव है वो है एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना, यानी कि रोज़गार प्रोवाइड करना। इसमें क्या होता है, सीसी यानी कि कलेक्शन सेंटर्स होते हैं, जो फार्मर्स ग्रुप से या जो महिलाओं के स्वयं सहायता समूह होते हैं या जो इंडिविजुअल फार्मर्स होते हैं, उनसे एक रॉ मटेरियल कलेक्ट करते हैं। इन रॉ मटेरियल को प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर में डाला जाता है। प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर्स में क्या-क्या होता है, वहाँ पे जैसे मान लीजिए कोई फ़सल है तो उसको सुरक्षित रखा जाएगा, प्री कूलिंग की जाएगी, फिर उसकी ग्रेडिंग की जाएगी, मतलब कि अच्छा चना, मान लीजिए चने का एक फ़सल के ऊपर काम कर ले तो चना, अच्छा चना अलग किया जाएगा, थोड़ा सा खराब वाला अलग किया जाएगा, थोड़ा सा और डिग्रेड किया जाएगा। इस तरीके से उसकी सॉर्टिंग वगैरह होता है। ये प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर में किया जाता है और ये प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर के बाद ये माल पूरा मेगा फ़ूड पार्क में जाता है। मेगा फ़ूड पार्क को ही कहा जाता है सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर, जहाँ पे वो उसे ग्लोबल यानी कि एक्सपोर्ट करने लायक बनाते हैं। क्योंकि पैकिंग बहुत मटेरियल मैटर करती है। अगर पैकिंग अच्छी है तो आपको लगेगा कि हाँ प्रोडक्ट भी अच्छा है। तो यहाँ पर इसके ऊपर किसानों को इतना नहीं समझ होता है, तो इसकी वजह से ये उनको देते रहते हैं पैसा वगैरह। और यहाँ पर ये कलेक्शन सेंटर पे पहुँचने के बाद ये वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होते हैं, यानी कि अगर मान लीजिए उनमें कुछ और प्रोसेसिंग करनी है तो उन्हें वैल्यू एडेड प्रोडक्ट बनाते हैं, या जैसे मान लीजिए सीधे सीधे सब्जी वगैरह है तो वो फ्रेश प्रोडक्ट होते हैं, तो उन्हें डोमेस्टिक रिटेल सेक्टर में बेच देते हैं, यानी कि आसपास के जो बाजार होते हैं वहाँ भेज दिया जाता है। नहीं तो जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट हैं जिन पर कुछ काम किया गया है उन्हें डोमेस्टिक सेल्स में भी बेचते हैं, एक्सपोर्टर को भी बेचते हैं, इंपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे पूरा साइकिल है। तो ये पूरा एक फ़ूड पार्क का जो है वो मॉडल था। देश का पहला फ़ूड पार्क याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में खोला गया था, श्रीनी मेगा फ़ूड पार्क नाम था, चित्तूर में इसे खोला गया था। जबकि सेंट्रल इंडिया की बात करें यानी कि मध्य भारत की बात करें तो मध्य प्रदेश में खोला गया अवंती मेगा फ़ूड पार्क जो है वो देश का पहला फ़ूड पार्क रहा, देवास में खोला गया था। फ़ूड पार्क के बारे में मैंने काफी कुछ आपको बता दिया है, उम्मीद करता हूं कि आपको पता चल गया होगा। और अभी तक देखा जाए तो 18 फ़ूड पार्क ऐसे हैं जो ऑपरेशनल हैं, यानी कि पूरी तरीके से काम पर लग गए हैं। 42 फ़ूड पार्क ऐसे हैं जिन पर अभी काम चल रहा है, यानी कि 42 टोटल ओवरऑल फ़ूड पार्क बनाए गए हैं इंडिया के अंदर। अब मिजोरम की बात हुई थी तो मिजोरम को कैसे छोड़ देते हैं, तो मिजोरम अभी एक ऐसा राज्य रहा जिसने अपने यहां खेल को उद्योग का दर्जा दिया। मिजोरम ही चापचार कूट उत्सव मनाता है मिजोरम में, 6 मार्च 2020 को इसका आयोजन हुआ था। झारखंड का जरिया है जो है झरिया, इस बार green peace India international report के मुताबिक मोस्ट पॉल्यूटेड यानी कि सबसे ज्यादा प्रदूषित इंडियन सिटी रहा, जबकि लुंगलेई मिजोरम सबसे लीस्ट पॉल्यूटेड रहा। मिजोरम की जनसंख्या अभी कम है और मिजोरम का जो मामला है, मतलब मिजोरम में जो साक्षरता दर है वो भी काफी तेजी से बढ़ता चला जा रहा है। मिजोरम की रहने वाली लाल रेमसियामी को अभी हाल ही में FIH federation of federation of international hockey द्वारा rising player of the year का अवार्ड दिया गया था।
मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश जो है ये एक दिन ही स्टेटहुड मनाते हैं, 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी। बहुत प्यारी सी कहानी है मिजोरम की स्टेटहुड फाउंड होने में। जब पूरा भारत आजाद हुआ था 1947 में, तो मिजोरम या जो था ये पहले असम का पार्ट था और ये अपनी सत्ता के लिए, ये अपने लिए अलग राज्य की मांग कर रहे थे। धीरे धीरे काफी टाइम बीतता गया और ऐसे में एक नया वर्ड आपको सुनने को मिल सकता है, मौतम। मौतम आपने सुना है कभी? मौतम क्या होता है? देखिए, मिजोरम की अगर हम बात करें तो मिजोरम वो क्षेत्र है जहां बांस जो है वो बहुतायत में मिलता है और बांस में हर 50 साल में फूल आते हैं। ये 50 साल के जो फूल होते हैं ये चूहों को बड़ा आकर्षित करते हैं। और मिजोरम के लोग जो होते हैं, क्योंकि वहां पर आपको पता है कि पहाड़ी इलाका है, तो जितना भी फसल वगैरह है उसको बड़ा वो स्टोर करके रखते हैं। किसको स्टोर कर लेते हैं? फसल को स्टोर कर लेते हैं। जब 50 साल में फूल आते हैं तो पूरी दुनिया के जो चूहे होते हैं वो बांसों की तरफ भागना शुरू करते हैं, क्योंकि चूहों को ही सबसे पहली पसंद होता है बांस के फूल। बांस के फूल बहुत अपने प्रेम से खाते हैं, इससे उनकी प्रजनन क्षमता भी बढ़ती है, उनसे उन्हें शारीरिक वृद्धि भी मिलती है। और ऐसे में जब वो बांस के फूल खा लेते हैं तो वो लाखों की संख्या में बढ़ते हैं। और फिर वो चूहे जब बांस के फूल खत्म हो जाते हैं तो वो स्टोर की तरफ भागते हैं और पूरे इलाके के अंदर एक अकाल सा उत्पन्न कर देते हैं, सारा का सारा अनाज चट कर जाते हैं। ऐसी स्थिति मिजोरम में 3 बार देखने को मिली, एक बार 1911-12 में, एक बार उन्नीस सौ अट्ठावन साठ में और एक बार 2007-8 में। तो उन्नीस सौ अट्ठावन साठ का जो घटना है उस टाइम मिजोरम ये लड़ाई लड़ रहा था कि हमको भारत के अंदर शामिल नहीं होना है। और फिर बाद में भारतीय भारत सरकार ने बड़ी सख्ती दिखाई और उसी टाइम चीन और पाकिस्तान के साथ युद्ध भी हो रहा था भारत का, तो मिजोरम की तरफ ध्यान नहीं दे पाया। तो उन्नीस सौ अट्ठावन साठ के बाद भारत ने बड़ी मेहनत की और बहुत सारी सैन्य कार्रवाई करने के बाद आखिर में मिजो नेशनल फ्रंट ही वो पार्टी है जिसने मिजोरम के अंदर पहली बार सत्ता हासिल की थी। वर्तमान समय में जोरामथंगा जो है वो वहां के चीफ मिनिस्टर हैं। और फिर 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को मिजोरम हमारे अस्तित्व में आया, ये 23वां राज्य बना। Governor P S Sreedharan Pillai हैं। कैपिटल आप सभी को पता है आइजल है। स्टेट एनिमल सुमात्रन सिरो, स्टेट बर्ड तीतर बोला जाता है। स्टेट ट्री नागकेशर, यानी कि राजकीय जो वृक्ष है वो नागकेशर है। स्टेट फ्लावर की बात करें तो सेन हड़ी का फूल जो है स्टेट फ्लावर बोला जाता है, ये बांस के फूल ही कहेंगे आप इसे। ट्राइब्स की बात करें तो बेसिकली 5 ट्राइब्स आपको मिजोरम में देखने को मिलती हैं, लुसेई, राल्टे, हमार, पैथे, पावी। नेशनल पार्क की बात करें तो डंपा टाइगर रिजर्व है, मुरलेन, फंगवानी, तावी जो है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो इस तरीके से ये मिजोरम की पूरी जानकारी कंप्लीट होती है और आपको मजा भी आया होगा, कई सारी नई जानकारी आपको देखने को मिली, खासकर मौसम के बारे में आपको जरूर पता चला होगा। ये चूहों द्वारा पैदा किया गया अकाल होता है।
अगली जानकारी तो चले, एक बुक लिखी है बहुत ही famous crime crime writer S Hussain Zaidi, Dawood के ऊपर पुस्तकें लिखी, अंडरवर्ल्ड के ऊपर काफी पुस्तकें लिखते हैं। इन्होंने एक पुस्तक लिखी है the end game, और पुस्तक को हार्पर कॉलिंस इंडिया द्वारा प्रकाशित किया गया। ये पुस्तक की फोटो है। The end game पाठकों को आ, ये आपका जो भी अंडरवर्ल्ड होता है उसके बारे में जानकारी देता है। यहाँ पर थोड़ा सा हिंदी गलत लिखा हुआ है। जैदी ने इसके अलावा Black Friday, Mafia Queens of the Mumbai, Dogri to Mumbai और बाइकुला टू बैंकॉक भी लिखा है। वह छब्बीस ग्यारह के एक आतंकवादी हमलों पर आधारित एक एचबीओ की डॉक्यूमेंट्री टेरर इन मुंबई के सहयोगी निर्माता भी रहे हैं। तो हुसैन जैदी की एक नई पुस्तक नजर आई, the end game. अगली जानकारी चलते हैं मेडिकैप। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास ने मेडिकैप नाम का एक पोर्टेबल अस्पताल इकाई विकसित की है। मेडिकैप क्या है? एक पोर्टेबल अस्पताल इकाई है जिसे चार लोगों द्वारा मात्र दो घंटे के भीतर कहीं भी बनाया जा सकता है। इससे जो कोविड नाइनटीन का जो संक्रमण फैल रहा है, ऐसे में अगर बहुत बुरी हालत होती है तो ये काफी काम आने वाली है। तो मेडिकैप हाल ही में केरल के वायनाड जिले में लॉन्च किया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट, केरल, केरल के वायनाड जिले में लॉन्च किया गया है और इसका प्रयोग कोविड नाइनटीन के संक्रमित रोगियों हेतु किया जाएगा। मेडिकैप में कुल चार प्रकार के जोन बने हुए हैं। इसमें एक डॉक्टर का कमरा होगा, एक आइसोलेशन रूम होगा, एक मेडिकल रूम होगा, एक दो बेड वाला आईसीयू भी शामिल है। यह पोर्टेबल अस्पताल इकाई परिवहन की दृष्टि से भी काफी किफायती है और इसे आसानी से एक स्थान पर दूसरे स्थान पर लिया जा सकता है। मेडिकैप लॉन्च किया आईआईटी मद्रास ने। अगली जानकारी है पीएस प्रवीण सिद्धार्थ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के नए सचिव बने हैं। अंदर मैटर क्या हुआ कुछ पता नहीं चला। दो हज़ार एक बैच के भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी पी प्रवीण सिद्धार्थ को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का निजी सचिव नियुक्त किया गया है, जबकि सिद्धार्थ पहले से ही राष्ट्रपति सचिवालय में स्पेशल ड्यूटी अधिकारी के रूप में सेवारत हैं। वह विक्रम सिंह की जगह लेंगे। उनका कार्यकाल अभी बाकी था, उन्हें उसी कार्यकाल के दौरान शिपिंग मंत्रालय में संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है। तो हाल फिलहाल आपके जो सचिव हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के, वो चेंज हो गए हैं, वो हैं पी प्रवीण सिद्धार्थ, याद रखिएगा। अगली जानकारी है हिंद महासागर के तल पर सिंगापुर के शोधकर्ताओं को एक बहुत बड़ा कॉकरोच मिला है जिसे तिलचट्टा कहा जाता है। यह जीव समुद्री सर्वेक्षण के दौरान पाया गया है और इसका नाम रखा गया है बाथीनोमस रक्षसा। तो हिंद महासागर में मिला विश्व का सबसे बड़ा तिलचट्टा या कॉकरोच। कॉकरोच की बात करें तो इनको बोला जाता है इनवर्टेब्रेट्स। इनवर्टेब्रेट्स का मतलब होता है जो जिनकी रीढ़ की हड्डी नहीं होती, यानी जो जिनके कोई भी कसेर को नहीं होता, और ये आइसोपोडा संघ में आते हैं। आइसोपोडा अगर देखा जाए तो ये मरीन होते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि इनके ऊपर कठोर खंडित एक्सोस्केलेटन होता है, यानी कि एक कवच टाइप का होता है। आपने देखा होगा कि कब आप कॉकरोच को पकड़े हैं, अगर आपने पकड़ा है तो आपको महसूस हुआ होगा वो थोड़ा सा कठोर होता है। साथ साथ इनके दो एंटीना होते हैं, वक्ष पर सात जोड़े पैर होते हैं, सात जोड़े पैर मतलब चौदह पैर मिलेंगे आपको, और पांच शाखाओं वाले उपांग होते हैं। ये आइसोपोडा के अंतर्गत आते हैं और इन्हें संधिपाद के अंतर्गत उच्च वर्गीकरण अगर देखा जाए तो इनका माला कोस्ट्राकन्स में किया जाता है। बड़े अजीब अजीब नाम होते हैं। इनवर्टेब्रेट्स का नाम याद रखिएगा, इनवर्टेब्रेट्स का मतलब होता है ऋण विहीन प्राणी।
अब बात करते हैं आज की न्यूज़ फटाफट। अगर आप Amazon, Flipkart, Facebook, Gmail, Tinder जैसे बड़े बड़े ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप कहोगे सर ऐसा कौन है जो ये इस्तेमाल नहीं कर रहा? सभी कर रहे हैं, तो आपको सावधान हो जाना चाहिए black black rock Android malware से। मालवेयर एक तरह का वायरस है। हाल ही में थ्रेट फैब्रिक नामक एक निजी कंपनी ने एंड्रॉयड फ़ोन उपयोगकर्ताओं के लिए ब्लैक रैक नाम के एक एंड्रॉयड मालवेयर से संबंधित चेतावनी जारी की है, जो कि मोबाइल फ़ोन उपयोगकर्ताओं को संवेदनशील जानकारी सुनाने में सक्षम है। इस मेलवेयर की जानकारी जारी सूचना के मुताबिक ये लगभग 377 स्मार्टफ़ोन एप्लीकेशन से पासवर्ड निकाल सकता है और क्रेडिट कार्ड संबंधित संवेदनशील जानकारी प्राप्त कर सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये कोई नया मेलवेयर नहीं है, बल्कि यह जेरस मेलवेयर के लीक हुए सोर्स कोड पर आधारित है। कुछ समय पहले जेरस मेलवेयर ने दुनिया में हाहाकार मचाया था और सभी एंड्रॉइड फ़ोन के ऊपर खतरा मंडाने लगा था। ब्लैक रॉक एक अन्य एंड्रॉइड बैंकिंग मेलवेयर से बीच एक सबसे बड़ा अंतर यह है कि ये पहले से मौजूद सभी मेलवेयर की तुलना में अधिक ऐप्स को लक्षित कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप कोई एंटीवायरस भी डाउनलोड करोगे तो ये एंटीवायरस को भी लड़ सकता है और एंटीवायरस को वापस ये होम स्क्रीन पर डायरेक्ट कर देता है, जिसकी वजह से ये पकड़ में नहीं आ रहा। तो आपको थोड़ा सा सावधान रहना है। सावधान क्या रह सकते हैं? गूगल प्ले स्टोर से अपने ऐप डाउनलोड करिए, किसी ट्रस्टेड वेबसाइट से डाउनलोड करिए। क्रैक वर्जन ना डाउनलोड करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगली जानकारी, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप स्थगित हो गया है, ये नहीं होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने ऑस्ट्रेलिया में होने वाला टी ट्वेंटी विश्व कप कोरोना 19 यानी कोविड 19 की महामारी के कारण 20 जुलाई 2020 को स्थगित कर दिया। आईसीसी ने दुनिया में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए ये बड़ा फैसला लिया है। ऑस्ट्रेलिया में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को अगले साल तक के लिए रद्द किया गया है। आईसीसी जो है ये अक्टूबर नवंबर में आयोजित किया जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। अब अब ये अक्टूबर नवंबर में अभी आयोजित हो जाता तो इससे हमें क्या फ़ायदा हुआ कि आईपीएल को एक विंडो मिल गई है। अब आईपीएल हमें अब देखने को मिल सकता है अक्टूबर नवंबर के दौरान खाली स्टेडियम में। तो बीसीसीआई को आईपीएल 2020 के लिए एक आयोजन विंडो मिल गई है, अदरवाइज़ उसे आईपीएल के लिए कोई टाइमिंग नहीं मिल रही थी। आईसीसी से याद आया है, ये जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं इनका नाम है इमरान ख्वाजा। अभी हाल ही में शशांक मनोहर जी का कार्यकाल पूरा हो गया, वो आईसीसी से चले गए हैं और अब उनकी जगह पर इंटरिम आईसीसी चेयरमैन बने हैं इमरान ख्वाजा। ये न्यूज मैंने आपको कुछ दिन पहले भी बताई थी, ये आपको जरूर याद होना चाहिए, दोबारा से रिवाइव करा रहा हूं आपको। अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर की। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? प्रवीण सिद्धार्थ को। सुपर जॉइंट आइसोपॉड प्रजाति का नाम क्या है जो एक समुद्री सर्वेक्षण के दौरान पाया गया है, जिसे पाया गया कि दुनिया का सबसे बड़ा कॉकरोच है, तो उसका नाम रखा गया है बथीनोमस रक्षसा।
पासेक्स यानी कि पासिंग एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच हुई? अमेरिका के बीच। जोराम मेगा फ़ूड पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? मिजोरम में। और आईआईटी मद्रास ने बनाया है मेडिकैप। डॉक्टर हर्षवर्धन ने प्लाज्मा दान अभियान की शुरुआत कहाँ से की है? दिल्ली स्थित एम्स से उन्होंने इसकी शुरुआत की है। लालजी टंडन किस पार्टी के सदस्य थे? वो बीजेपी के सदस्य थे। तो अभी हाल ही में उनका देहांत हो गया। आर के सिंह द्वारा भारत के पहले सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन कहाँ किया गया है? दिल्ली के चेल्मफोर्ड क्लब में। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत भ्रामक विज्ञापन करने वाली सेलिब्रिटी को कितना जुर्माना देना पड़ सकता है? दस लाख रुपए तक। उपन्यास द एंड गेम, जो कि अंडरवर्ल्ड पर लिखी गई है, राजनीति, विश्वघात और अकल्पनीय आतंक पर आधारित है। इस उपन्यास के लेखक कौन है? एस हुसैन जैदी। अब बारी है आज के हमारे क्विज की। सुपर ज्वाइंट इसोपॉड, आइसोपॉड होना चाहिए इसे। प्रजाति का नाम क्या है जो कि अभी हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा तिल चट्टा पाया गया है, तो उसका नाम है बथीनोमस रक्षसा। पासेक्स एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच में शुरू की गई है? भारत और US। Zoram mega food park का उद्घाटन कहाँ किया गया? मिजोरम। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पी प्रवीण सिद्धार्थ को। और किसके द्वारा समर्थित एक मेडिकैप नाम का एक पोर्टेबल अस्पताल बनाया गया है? तो वो है आईआईटी मद्रास द्वारा। डॉक्टर हर्षवर्धन ने प्लाज्मा दान अभियान की शुरुआत कहाँ से की है? तो उन्होंने AIIMS hospital in Delhi. Lalji Tandon किस पार्टी के सदस्य थे? वो बीजेपी के सदस्य थे, भारतीय जनता पार्टी के। आर के सिंह द्वारा भारत के पहले सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका उद्घाटन दिल्ली में किया गया है। और उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत भ्रामक विज्ञापन करने पर सेलिब्रिटी को भी कितने रुपए का जुर्माना तय किया गया है? तो 10 लाख रुपए तक का जुर्माना का प्रावधान किया गया है। अभी तक इस तरह का कोई प्रावधान नहीं था 1986 वाले में। उपन्यास द एंड गेम जो कि राजनीति, विश्वासघात और कल्पनीय आतंक पर आधारित है, इस उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसके इसके लेखक हैं एस हुसैन जैदी। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और उम्मीद करता हूं कि आपको करंट अफेयर्स समझ में आए होंगे, पसंद भी आए होंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप इसे वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर जरूर करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। क्लासेज आज से प्रॉपर हो जाएंगी तो क्लासेस के लिए टेंशन मत लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.